Chapter number five from our class ninth social science book movement towards independence. तो टॉपिक हम आज जो करने जा रहे हैं वो है Gandhi Irwin pact, round table conference और मोरेटोरियम ऑफ सत्याग्रह के बारे में। तो अंग्रेज़ों ने गांधी जी को इंग्लैंड बुलाया, लंदन बुलाया ताकि वो गांधी जी के साथ एक मीटिंग कर सकें। और ये जो मीटिंग थी ये थी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, जिसको हम हिंदी में गोल मेज सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं। तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए गांधी जी को वहाँ पर बुलाया गया और ये जो मीटिंग की गई गांधी जी के साथ उनकी, इस मीटिंग के अंदर जो कांग्रेस के बाकी लोग थे वो शामिल नहीं हुए और नेता शामिल नहीं हुए और इस कारण से इस मीटिंग को बेनतीजा माना गया। इसके बाद गांधी जी और इरविन, इरविन जो अंग्रेज़ एक आ, कोई गवर्नर थे मे बी, उनकी वहाँ के कोई व्यक्ति थे, तो उनके साथ मिलकर एक पैक्ट किया गया, एक समझौता किया गया, जिसके मुताबिक, जिसको हम इरविन पैक्ट के नाम से जानते हैं, गांधी इरविन पैक्ट, जो कि मार्च 1931 में किया गया था। और इसके अंदर कुछ परमिशंस दी गई थी भारतीय लोगों को कि फ्री कलेक्शन और मैन्युफैक्चर ऑफ सॉल्ट, जो लोग सी कोस्ट के पास रहते हैं, समंदर के किनारे के पास रहते हैं, वो लोग फ्री मैन्युफैक्चर कर सकते हैं सॉल्ट। पहले पता था ना आपको, पिछले में हमने टॉपिक में पढ़ा था कि कैसे दांडी मार्च चलाया गया था, क्योंकि अंग्रेज़ों ने जो सॉल्ट प्रोडक्शन था वो पूरा अपने हाथ में ले लिया था और भारतीय लोगों को सॉल्ट प्रोडक्शन करने से रोक दिया था और उस पर टैक्स भी लगा दिया था। लेकिन गांधी इरविन पैक्ट के अंतर्गत लोगों को सॉल्ट बनाने की और फ्री कलेक्ट करने की भी परमिशन दी गई जो कोस्टल एरियाज में रहते हैं वो। इसके अलावा पीसफुल पिकेटिंग की भी परमिशन दी गई, यानी कि वो पीसफुली शांतिपूर्ण तरीके से लोग इकट्ठे होकर अपनी विद्रोह कर सकते हैं, विरोध कर सकते हैं, यानी कि जो इकट्ठे होकर जुलूस निकालते हैं जैसे ग्रुप में, वो कर सकते हैं वो लोग। लेकिन first round table conference fail होने के बाद गांधी जी के साथ दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की बात की गई, लेकिन उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ गांधी जी ही थे जो कांग्रेस के रिप्रेजेंटेटिव बनकर गए थे। और अंग्रेज़ों के जो पॉइंट्स थे, जो उन्होंने इस मीटिंग के अंदर, इस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो पॉइंट्स रखे, वो ऐसे थे, वो डिस्क्रिमिनेटिंग थे, यानी कि वो हिंदू मुस्लिम और हमारे जो देश को रिलीजियस तौर पे तोड़ने वाले कुछ पॉइंट्स थे, जिसको गांधी जी ने अग्री नहीं किया और इस तरीके से कॉन्फ्रेंस जो थी वो डिसॉल्व हो गई, यानी कि ये मीटिंग भी इनकी फेल हो गई। इसके बाद आता है हमारा सबसे बड़ा movement, quit India movement. Next quit India movement started. अब गांधी जी उस समय जो सत्याग्रह हमारे चला रहे थे, उस समय हुआ यूं कि वर्ल्ड वॉर टू शुरू हो गया। तो वर्ल्ड वॉर टू को देखते हुए जो हमारे नेता थे, इन लोगों ने इंडिविजुअल सत्याग्रह खत्म करने की ठान ली। तो इन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह जो कर रहे थे, इन्होंने उसको खारिज कर दिया, वो इन्होंने कैंसिल कर दिया। लेकिन अंग्रेज सरकार ने क्रिप्स मिशन लागू कर दिया भारत के अंदर, जो कि भारतीय लोगों को एक मीठी गोली दी गई थी, यानी कि डिसीव करने के लिए, भारतीय लोगों को शांत करने के लिए। लेकिन भारतीय लोग जो थे वो समझ चुके थे कि अंग्रेज जो है वो भारत से किसी भी कीमत पे बाहर जाना नहीं चाहते, वो भारत को छोड़कर नहीं जाना चाहते हैं। इस कारण से जो लोग थे वो काफ़ी अंग्रेज सरकार के खिलाफ थे। और गांधी जी ने लोगों को एडवाइस किया, उन्होंने लोगों को सलाह दी कि हमें एक अंतिम लड़ाई के लिए तैयार रहना है, यानी कि एक लास्ट फाइट, क्योंकि हम लोग बहुत समय से लड़ रहे हैं इनके खिलाफ, अब ज़्यादा समय नहीं है, अंग्रेज़ लोग यहाँ से जाने ही वाले हैं, बट हम पूरे जोर शोर से अगर एक लड़ाई लास्ट लड़ लें तो ये अंग्रेज़ यहाँ से चले जाएंगे। और उसी दौरान 9 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया movement का रेजोल्यूशन पास किया गया, जो कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी के द्वारा किया गया था मुंबई में। और जैसे ही इसका रेजोल्यूशन पास किया गया, इसके अगले ही दिन गांधी जी, वल्लभ भाई पटेल, नेहरू जी, मौलाना आज़ाद और हमारे जो एमिनेंट लीडर्स थे, जो बड़े-बड़े नेता थे, उनको अरेस्ट कर लिया गया अंग्रेज़ सरकार के द्वारा। और उसी दौरान न्यूज़पेपर्स पे बैन लगा दिया गया और रीजनल और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर जो कांग्रेस लीडर्स थे, लोकल लीडर्स थे, उनको भी पकड़ लिया गया। और इसी दौरान गांधी जी को भी अरेस्ट किया गया और बाकी लीडर्स जो थे, ये सबको जब अरेस्ट किया गया तो इसके बाद पूरे देश में एक हड़ताल, नेशन वाइड स्ट्राइक शुरू हो गई। पूरे देश में लोगों ने इसका विरोध करना शुरू किया। तो गांधी जी ने कहा, this is the last fight of my in my life and therefore people of India should make all attempts to achieve independence. He gave the slogan do or die. Gandhi ji ने कहा कि मेरे जीवन की अंतिम लड़ाई है और इसमें सब लोगों को बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहिए, मैं आज़ादी लेकर ही रहूँगा किसी भी कीमत पे। और उन्होंने स्लोगन दिया डू और डाई, करो या मरो। अब strikes during quit India movement. Quit India movement के दौरान बहुत सारी स्ट्राइक्स की गई, यानी कि हड़ताल की गई, सब चीज़ काम कारोबार बंद कर दिए गए। अब इसमें workers, farmers, youngsters, student, teacher, businessman और महिलाएं, वुमेन ने भी बढ़ चढ़कर इसमें भाग लिया। अब हुआ यूँ कि फैक्ट्रीज जो थी उसके वर्कर्स ने स्ट्राइक कर दी। आयरन फैक्ट्रीज जो कि जमशेदपुर में थी, कॉटन मिल जो कि मुंबई और मद्रास में थी, यहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में, भारी मात्रा में लोगों ने इसका विरोध किया और काम बंद कर दिया। ऐसा माना जाता है कि एक लाख मिल वर्कर जो कि पिचहत्तर कॉटन मिल जो कि अहमदाबाद में थे, सिर्फ अहमदाबाद की बात करें तो लगभग एक लाख मिल वर्कर जो थे उन्होंने स्ट्राइक किया लगभग 105 दिन तक। सोचिए 105 दिन तक बिना किसी चीज़ के वो बेचारे रहते रहे। Colleges and schools observed strike for nearly three and half months. Markets in Ahmedabad were closed. College और स्कूल भी लगभग तीन साढ़े तीन महीने तक बंद रहे और मार्केट जो थी वो भी बंद रहे। तो इस तरीके से हमने देखा कि कितने भारी, आ, संख्या में लोगों ने मिलजुल कर अंग्रेज सरकार को यहाँ से उखाड़ फेंकने के लिए काम किया।
इसमें ट्रांजैक्शंस नहीं दिखा रहा।
Harmful activities during quit India movement. तो हमने देखा स्ट्राइक्स तो बहुत जोर शोर से की गई भारतीय लोगों के द्वारा। अब कुछ हार्मफुल एक्टिविटीज़ के बारे में बात करते हैं जो इस, आ, movement के दौरान हुई। अब अंग्रेज सरकार के खिलाफ लोग इतने ज़्यादा गुस्से में थे कि ये जो लड़ाई थी ये देश के हर नुक्कड़, हर कोने में पहुंच गई, यानी कि हर जगह पर ये लड़ाई पहुंच गई। और अंग्रेज सरकार ने लोगों को दबाने के लिए वायलेंट सिचुएशन भी क्रिएट कर दी। अब लोग मतलब इतने ज़्यादा मतलब खफा थे अंग्रेज सरकार से, वैसे तो सब कुछ शांतिपूर्ण तरीके से हो रहा था, बहुत ही पीसफुली हो रहा था, लेकिन अंग्रेज सरकार जो थी वो भी बहुत ज़्यादा मतलब लोगों के ऊपर अत्याचार कर रही थी, जिसको रोकने के लिए लोग जो थे उन्होंने भी यही चीज़ अपनाई, यानी कि अंग्रेज़ों के खिलाफ उन्होंने भी वायलेंट जो अपनी एक्टिविटीज़ थी उनको वायलेंट कर लिया, जैसे कि post office, telegram department, police station, railway station, government building, schools और कॉलेज बिल्डिंग जो थी, रेलवे लाइंस जो थी, ब्रिजेस और रोड्स, इनको तोड़ फोड़ दिया, यानी कि इनको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया गया और चीज़ों को लूट लिया गया लोगों के द्वारा, गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को आग लगा दी गई लोगों के द्वारा। तो इस तरीके से माना जाता है कि रेलवे को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और बहुत सारे एरियाज़ के अंदर तो लोगों ने बम का भी यूज़ किया, यानी कि जो घर पे बनाए जाने वाले बम जो हम पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं। एक जो किताब लिखी गई थी श्री अरबिंदो के द्वारा, नहावानु साबू बनावानी रीत, उस किताब के अंदर बम बनाने की विधि बताई गई थी। तो लोगों ने इस तरीके से अंग्रेज सरकार के खिलाफ वायलेंट एक्टिविटीज़ भी शुरू कर दी। अब तक सब पीसफुली चल रहा था, लेकिन अब वायलेंट एक्टिविटीज़ भी शुरू हो गई। Now failure of the government in crushing the struggle, तो हमने देखा हड़ताल की गई शांतिपूर्ण तरीके से, और इवन हमने ये भी देखा कि किस प्रकार से अंग्रेज सरकार को वायलेंटली भी यहाँ से भगाने की कोशिश की गई। और आगे हम देखते हैं कि अंग्रेज सरकार ने क्या किया इस स्ट्रगल को क्रश करने के लिए, इसको रोकने के लिए, लेकिन अंग्रेज सरकार फेल हो गई पूरे तरीके से। अब सरकार ने पूरा जोर शोर से इसको दबाने का ये विरोध जो था भारत लोग, भारतीय लोगों का, इनको दबाने की कोशिश की गई। और इस स्ट्रगल जो था ये बहुत छोटे पैमाने पे शुरू हुआ था, लेकिन इसने पूरे गवर्नमेंट सिस्टम को बुरी तरीके से हिला दिया। लगभग सत्तर हज़ार लोग जो थे उनको उठाकर जेल में डाल दिया गया। 538 गन शॉट्स फायर किए गए, जिसमें एक सौ एक हज़ार अट्ठाईस लोग जो थे उनकी मौत हुई। बत्तीस सौ लोगों को घायल किया गया, बत्तीस सौ लोग घायल हो गए। और स्टूडेंट्स जो थे वो ज़्यादातर पटना और अहमदाबाद में ऐसे गन शॉट्स यानी कि जो फायरिंग की गई इसमें ज़्यादातर लोग स्टूडेंट्स जो थे वो अहमदाबाद और पटना के जो थे वो मारे गए। फिर ये जो एक यूनिक पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस क्रिएट हुआ लोगों के अंदर, यानी कि लोगों के अंदर अब एक भावना, मतलब एक अलग तरीके की भावना देश प्रेम की वो जागने लगी। और इस movement ने अंग्रेज सरकार को क्लियर वार्निंग दे दी, एक मैसेज दे दिया कि भारत जो है अब तुम्हारी गुलामी में ज़्यादा दिन नहीं रहने वाला। और ये जो स्ट्रगल था इसने भारतीय लोगों को और ज़्यादा मजबूत किया और अंग्रेज़ों को भारत छोड़ने के लिए मजबूर किया। The people of India now wanted full independence. जो हम लोग पहले पूर्ण स्वराज्य की डिमांड नहीं कर रहे थे, अब हम पूर्ण स्वराज्य की डिमांड करने लगे। The amendment of for dominion status was almost invisible in the struggle. अब हमने पिछले टॉपिक्स में पढ़ा था डोमिनियन स्टेटस की डिमांड की गई थी हमारे कुछ नेताओं के द्वारा, लेकिन अब डोमिनियन स्टेटस को भी खारिज कर दिया गया। बोला गया कि हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए। डोमिनियन स्टेटस मतलब कि रूल अंग्रेज़ों का रहेगा लेकिन देश के अंदर सरकार हमारी रहेगी, चलाएंगे हम, लेकिन हम अंग्रेज़ों के एक उपनिवेश के रूप में रहेंगे। लेकिन उस चीज़ को इस movement ने पूरे तरीके से खारिज कर दिया और अगले आने वाले पाँच साल के अंदर भारत ने Independence हासिल कर ली। हमने देखा 1942 में ही शुरू हुआ था movement और सैंतालीस में भारत आज़ाद हो गया। अब इसके अंदर जो बहुत ही मुख्य रोल रहा आज़ाद हिंद फौज और सुभाष चंद्र बोस का, जिनको हम नेताजी के नाम से भी जानते हैं। इनका जन्म हुआ था कटक उड़ीसा में 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को। इनके फादर जो थे राय बहादुर जानकीनाथ बोस, वो एक सरकारी लॉयर थे ब्रिटिश जुडिशरी के अंदर। इनकी माँ पार्वती देवी इनकी माँ जो थी वो एक फिलेंथ्रोपिस्ट थी, यानी कि बहुत ही दानी व्यक्ति थी वो। प्रिडिक्शन वॉज that, ऐसा प्रिडिक्ट किया गया था कि बंगाली लैड, यानी कि बात की जा रही है बंगाली लैड मतलब यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस की, कि वो बहुत ही सिंसियर ब्रिटिश सर्वेंट बनेंगे, यानी कि क्योंकि उनके फादर भी तो ब्रिटिश लॉयर थे ब्रिटिश सरकार के अंदर, तो वो भी एक सर्वेंट बनेंगे, ब्रिटिश सर्वेंट बनेंगे, एक सिंसियर, बहुत ही ईमानदार। लेकिन हुआ इसका उल्टा, उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ जो फ्रीडम स्ट्रगल था उसको ज्वाइन किया और जब वो एग्जामिनेशन पास किए उन्होंने बहुत अच्छे मार्क्स से कलकत्ता प्रेसिडेंसी कॉलेज से, फिर वो इंग्लैंड चले गए हायर स्टडीज़ पढ़ने के लिए और उन्होंने एक बहुत ही डिफिकल्ट एग्जाम रहता है जिसको उस समय हम आईसीएस के नाम से जानते थे, इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन, और इसमें लगभग चौथे नंबर पर रहे वो। कौन सा नंबर आया उनका? चौथा नंबर। फिर वो कलकत्ता लौटे वहाँ से ये करने के बाद, लेकिन तब तक उनके माइंड के अंदर आज़ादी के लिए जो तड़प थी उसके बीज बोए जा चुके थे और उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई में भाग लेना शुरू कर दिया। He was very much interested in the Indian independence struggle. उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था भारतीय स्ट्रगल के अंदर और वो एक एक्टिव मेंबर बने नेशनल असेंबली के। उन्होंने स्वराज्य पार्टी ज्वाइन की 1923 में। फिर वो जल्द ही एक पॉपुलर लीडर बन गए यंगस्टर्स के अंदर। वो बहुत ही ज़्यादा उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया सिविल डिसोबीडियंस movement के अंदर भी और उनको जेल भी भेजा गया कई बार 1938 में। और इस यंग एज के अंदर लगभग 41 की उनकी एज थी, he was elected as president of Congress convention at Haripura. Haripura में 41 साल की उम्र में ये प्रेसिडेंट चुने गए कांग्रेस कन्वेंशन के। और इस प्रकार से इनकी जो एबिलिटी थी, जो इनकी काबिलियत थी, वो सबके सामने आ गई। लेकिन फिर गांधी जी के साथ इनके कुछ मतभेद हो गए, क्योंकि हम जानते हैं हमारी पार्टियों के अंदर चलता ही रहता है। तो ये मतभेद के कारण, ये मतभेद बढ़ते देखकर नेताजी ने अपनी कांग्रेस छोड़कर एक नई पार्टी बनाई जिसको नाम दिया गया फॉरवर्ड ब्लॉक। अब वो अंग्रेज़ सरकार को जगाने के लिए, अंग्रेज़ सरकार को भारत से भगाने के लिए पूरी दुनिया भर में उन्होंने ट्रैवल किया, भारत में ट्रैवल किया। फिर उनको इंडियन डिफेंस कोड आईडीसी के अंतर्गत इनको हाउस अरेस्ट पे रखा गया। पहले तो इनको जेल में डाला गया, लेकिन इनकी तबीयत बिगड़ गई, जिस कारण से इनकी हेल्थ इश्यूज के कारण फिर इनको घर पे ही बंद कर दिया गया। ये जेल में जब थे तो इन्होंने फास्ट अन टू डेथ यानी कि आमरण अनशन पे बैठ गए, यानी कि जब तक आ, मतलब कुछ भी खाना पीना उन्होंने बंद कर दिया, आमरण अनशन कहा जाता है जिसे। तो अंग्रेज़ सरकार ने इनकी हालत बिगड़ते हुए देखकर इनको हाउस अरेस्ट पे रख दिया। वहाँ से ये भेष बदल कर एक पठान का भेष धारण करके कलकत्ता से पेशावर होते हुए, काबुल होते हुए, ईरान होते हुए, रशिया होते हुए ये बर्लिन पहुंच गए। कहाँ पहुंच गए? जर्मनी पहुंच गए। यानी कि जब इनको हाउस अरेस्ट पे रखा गया, जब ये घर पे थे, इनको हाउस अरेस्ट पे रखा गया, तो इन्होंने भेष बदला, एक पठान का भेष बनाया और पुलिस को चकमा देकर ये कलकत्ता से पेशावर गए, पाकिस्तान में, पाकिस्तान से वो काबुल अफ़गानिस्तान गए, फिर वहाँ से ईरान गए और फिर रशिया गए और रशिया से होते हुए ये बर्लिन पहुँचे जर्मनी में। ये कब पहुँचे जर्मनी? 28 मार्च 1942 को। फिर जो जर्मनी में रहने वाले जो भारतीय लोग थे उन्होंने इनका बहुत तहे दिल से welcome किया और उन्होंने बर्लिन रेडियो रेडियो के थ्रू विदेशों में रहने वाले, बर्लिन में रहने वाले, जर्मनी में रहने वाले भारतीय लोगों से गुहार लगाई कि तुम सब लोग भारतीय फ्रीडम स्ट्रगल में और ज़्यादा मदद करो और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चढ़ कर उसमें हिस्सा लो। इसके अलावा इन्होंने हिटलर से भी मुलाकात की। अब हिटलर से मुलाकात करने का अर्थ ये था कि हिटलर जो था, जर्मनी जो था, वो अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहा था और अगर हिटलर अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहा है तो हम भी तो अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो दुश्मन का दुश्मन जो होता है वो हमारा दोस्त हो सकता है। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो सुभाष चंद्र बोस थे वो जर्मनी गए ताकि वो हिटलर से हाथ मिलाकर अंग्रेज़ों को भारत से खदेड़ सके। Then he went to Rome, वो रोम भी गए, फिर पेरिस भी गए अपनी मिलिट्री यूनिट खड़ी करने के लिए, भारत को आज़ादी दिलवाने के लिए। उन्होंने लगभग तीन हज़ार, थ्री, थ्री थाउजेंड इंडियन, उन्होंने इतने इंडियंस को अपनी आर्मी के अंदर शामिल किया। और रस बिहारी बोस जो कि एक बहुत ही रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में आ, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहने वाले व्यक्ति थे, जो कि कहाँ रहते थे? जापान में रहते थे। क्या नाम था इनका? रस बिहारी बोस, जापान में रहते थे। इन्होंने इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चेन में लिया, यानी कि एक, एक ही लय में इनको लिया, सबको एक साथ जोड़ा और फिर इंडियन Independence लीग इन्होंने बनाया to make India free. India को फ्री करने के लिए क्या बनाया गया? Indian Independence league. फिर इसके साथ साथ आज़ाद हिंद फौज का भी गठन किया गया। लगभग a presence of hundred Indian delegates from Malaya, Japan, Sumatra, Java, Hong Kong, Borneo, Andaman, Burma were in this organisation. तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी, इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लगभग 100 देशों के लोग शामिल थे। And in that Mohan Singh, Mohan Singh जो कि एक वॉर प्रिजनर थे जिसको जापान ने अरेस्ट किया था। जापान ने कब अरेस्ट किया था? वर्ल्ड वॉर वन जब हुआ था उस समय भी युद्ध के समय भारतीय जो लोग थे वो अंग्रेज़ सरकार की तरफ से लड़े थे, तो भारतीय लोगों को काफ़ी जो हमारे सोल्जर्स थे उनको इन लोगों ने बंदी बना लिया था। तो प्रिजनर ऑफ वॉर जो थे जापान में हमारे मोहन सिंह, इनको वहाँ से छुड़ाया गया, इनको फ्री किया गया जापान, जापानीज गवर्नमेंट के द्वारा और उनको इस पूरी टीम का जिम्मा दिया गया। Moreover Rash Behari Bose voluntarily retired as head of N I N A. Rash Behari Bose जो थे उन्होंने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले ली। इंडियन नेशनल असेंबली जो थी इनकी, इंडियन Independence लीग जो थी, इसके कार्यभार से इन्होंने रिटायरमेंट ले ली इंडियन नेशनल आर्मी के पद से, और मोहन सिंह जो थे उनको नया इसका चीफ बनाया गया। फिर आज़ाद हिंद फौज और इंडियन Independence लीग के बारे में थोड़ा और डिटेल में देखते हैं। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट की जो सिक्योरिटी थी टाइट, उसको तोड़कर सुभाष चंद्र बोस जापान पहुँच गए, बर्लिन गए वो, और बर्लिन से वो जापान कैसे गए? एक सबमरीन के माध्यम से। अब हुआ यूँ था कि जब ये बर्लिन पहुँचे थे तो बर्लिन से एक पनडुब्बी के अंदर बैठकर ये जापान की तरफ रवाना हुए सी के अंदर, और दूसरी तरफ से जापान की एक पनडुब्बी आई और बीच समंदर में ये बर्लिन की जो जर्मनी की जो पनडुब्बी थी उससे उतरकर ये चले गए जापान की पनडुब्बी के अंदर। तो इस प्रकार ये जापान पहुँचे और वहाँ पहुंचकर इन्होंने रस बिहारी बोस जो थे of Indian Independence League invited Subhash Chandra Bose to be the head of his league. Subhash Chandra Bose को रस बिहारी बोस ने अपने लीग का हेड बनाने, बनने के लिए इनको इनवाइट किया। It was decided that in this Fauj only Indian soldiers and officers would be there and it would fight for the independence of India. और ये जो आज़ाद हिंद फौज बनाई गई थी, इंडियन नेशनल आर्मी जो थी, इसका एक ही उद्देश्य था, इसमें सिर्फ भारतीय फौजी रखे जाएँगे और इनका जो उद्देश्य था वो सिर्फ भारत को आज़ाद करने के लिए लड़ना। जापान जो था वो हर तरह की मदद भारतीय इस आर्मी को यानी कि आज़ाद हिंद फौज को पूरे तरीके से जो मदद दी जाएगी वो जापान के द्वारा दी जाएगी। और जापानी, जापानीज आर्मी ने जो भी जो उनके पास थी, जो हथियार थे या फिर जो भी मदद चाहिए थी वो सब भारतीय लोगों को प्रोवाइड करवाने का पूरा पूरा उन्होंने आश्वासन दिया। और इस प्रकार से भारतीय जो Independence के लिए एक जो कवायद थी वो शुरू कर दी गई भारतीय लोगों के द्वारा। और इसी कवायद में जो इंडियन नेशनल आर्मी थी यानी कि जो आज़ाद हिंद फौज थी वो 2 जुलाई 1943 को सुभाष चंद्र बोस जो कि सिंगापुर गए जापान से, and there he was elected as the president of Indian Independence League. वहाँ पर इनको प्रेसिडेंट चुना गया इंडियन Independence लीग का 4 जुलाई 1943 को। रस बिहारी बोस जो थे वो रिटायर हो चुके थे इंडियन नेशनल आर्मी के पद से, and appointed Subhash Chandra Bose as head of I N A. उन्होंने I N A के हेड के तौर पे सुभाष चंद्र बोस को चुना और वहाँ पर जितने भी लोग रहते थे जो कि भारतीय लोग थे उनको उन्होंने गुहार लगाई कि भारत माता को आज़ाद करवाने के लिए तुम सब अपना योगदान दो। सुभाष चंद्र बोस तब से नेताजी कहलाने लगे। तो उनकी स्पीचेस जो थी वो रेडियो पर प्रसारित की जाने लगी और अपनी स्पीच के अंदर उन्होंने कई सारे हमें नारे दिए, जिनमें एक था चलो दिल्ली, लेट्स मार्च टू दिल्ली, चलो दिल्ली तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा, give me blood I will give you freedom. और अपनी गाइडेंस के द्वारा इन्होंने एक पैरेलल गवर्नमेंट भी बना ली थी, यानी कि एक पैरेलल गवर्नमेंट मतलब भारत के अंदर राज तो अंग्रेज़ों का था लेकिन एक सरकार इन्होंने बनाई पैरेलल गवर्नमेंट जो कि दूसरे कुछ देशों में उसको मान्यता भी मिली। और इस तरीके से उन्होंने विदेशों में रहने वाले भारतीयों को कन्विंस किया ताकि वो भारत की आज़ादी में और ज़्यादा भाग ले सके। इस प्रकार हमने देखा कि आज़ाद हिंद फौज बनाने से लेकर भारत पर अटैक कर कर किस प्रकार से काफ़ी हिस्सों को जो नेताजी थे उन्होंने अपने कब्जे में किया और एक पूरा भरसक प्रयत्न किया ताकि वो भारत को आज़ाद करवा सकें। कितना ज़्यादा उन्होंने स्ट्रगल किया ये इन चीज़ों से हम समझ सकते हैं। Then it is establishment of provisional government by Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose ने एक प्रोविजनल गवर्नमेंट भी बनाई जिसको अंग्रेज सरकार ने और बहुत सारे देशों ने मान्यता नहीं दी, लेकिन कुछ देशों ने इनको मान्यता भी दी थी। Subhash Chandra Bose formed provisional government and he became its prime minister, और उसके प्राइम मिनिस्टर बने और head of the army also. इन्होंने बाकी डिपार्टमेंट जो थे अपने कैबिनेट मंत्री भी बनाए और जो दूसरे इनके साथी थे उनको भी मंत्रालय सौंपे। This government was recognise by, इस गवर्नमेंट को काफ़ी देशों ने मान्यता दी थी, जैसे जापान हो गया, जर्मनी, इटली, नेशनलाइज चाइना और बर्मा, ऐसे देशों ने इसको मान्यता दे रखी थी। This government recognise Hindi as national language, Hindi को नेशनल लैंग्वेज माना गया और ट्राई कलर को हमारा नेशनल फ्लैग माना गया। It was decided to have income by assisting Japan. अब इनकम कैसे होगी सरकार की? असिस्टिंग जापान, जापान की मदद करके, and independent role by property tax, जो प्रॉपर्टी का टैक्स है जो विदेशों में रहने वाले भारतीय लोग हैं उनसे लिया जाएगा और इंडिपेंडेंटली भी बहुत सारे लोग इसमें डोनेट करेंगे। Netaji visited Andaman and Nicobar islands. Netaji इसी दौरान अंडमान और निकोबार के आइलैंड्स में गए और वहां जाकर इनको उन्होंने नाम दिया शहीद और स्वराज्य। इन दोनों आइलैंड्स को नाम दिया गया नेताजी के द्वारा शहीद और Swarajya. Next is last step and martyrdom of Subhash Babu. Subhash Chandra Bose के अंतिम, अ, चरण के बारे में देखते हैं कि किस प्रकार उनका जीवन पूरा हुआ। मई 1944 में नेताजी की लीडरशिप के अंदर मिलिट्री जो थी उन्होंने रंगून, प्रोम और कोहिमा, इन जगहों पे, कोहिमा जो कि कैपिटल है नागालैंड की, यहाँ पर कब्जा कर लिया। अब देखिए पूरे भारत में अंग्रेजों का राज था, लेकिन भारतीय आर्मी जो आज़ाद हिंद फौज बनाई गई उसने इन जगहों पे कब्जा कर लिया और आगे बढ़ते हुए इम्फाल की तरफ बढ़ने लगे जो कि कैपिटल है मणिपुर की। लेकिन उसी दौरान जब ये 1944 की बात है तो मतलब इंडियन आर्मी जो थी ये आज़ाद हिंद फौज बड़ी जोर शोर से वो आगे बढ़ रही थी भारत के ऊपर कब्जा करते हुए, और जिस प्रकार से इन्होंने शुरुआत की थी आप देख सकते हैं कि जल्द ही पूरे भारत में इनका कब्जा हो जाता। लेकिन उसी दौरान अमेरिका ने जापान के दो शहरों पे नागासाकी और हिरोशिमा के ऊपर बम गिरा दिया, जिस कारण से जो जापान था उसने घुटने टेक दिए, जापान हार मान चुका था, जापान ने सरेंडर कर दिया। और इस तरीके से भारतीय लोगों को मिलने वाली जो इंडियन नेशनल आर्मी जो थी हमारी आज़ाद हिंद फौज, उसको मिलने वाली फाइनेंशियल हेल्प वो सब रुक गई। फिर ब्रिटिश एयरक्राफ्ट जो थे, अंग्रेज़ी जो, अ, प्लेन्स थे, उन्होंने आज़ाद हिंद फौज के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। यानी कि अब तक क्या था, इंग्लैंड जो था वो जापान, जर्मनी इनसे लड़ने में बिजी था, इटली से लड़ने में। लेकिन जब उनको पता लगा कि जापान ने घुटने टेक दिए, यानी कि एक तरह से देखा जाए तो एशियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर तो युद्ध खत्म हो चुका था क्योंकि जापान ने घुटने टेक दिए थे, तो ब्रिटिश गाँव, जो आर्मी थी उन्होंने भारत, भारतीय आर्मी यानी कि आज़ाद हिंद फौज पे हमला किया। और इस प्रकार से वहाँ पर पीछे से मदद मिल नहीं रही थी भारतीय लोगों को, क्योंकि जापान ही तो मदद कर रहा था और जापान अब घुटने टेक चुका था, तो जापान से आने वाली मदद रुक चुकी थी। माहौल बहुत बुरा था वहाँ पर, क्योंकि वो एरिया पूरा जो है हमारा वेस्टर्न ईस्टर्न पार्ट जो है पूरा पहाड़ी इलाका है, तो बहुत ज़्यादा ठंड होने की वजह से जो हमारे सोल्जर्स थे वो धीरे धीरे उनकी सिचुएशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होने लगी। और अगस्त अठारह उन्नीस सौ पैंतालीस को कहा जाता है कि ताइपेई एयरपोर्ट जो कि फॉर्मोसा में है, वहाँ से वो टोकिया, टोक्यो के लिए उड़े। कौन? हम बात कर रहे हैं सुभाष चंद्र बोस की। सुभाष चंद्र बोस ताइपेई एयरपोर्ट से तो टोक्यो जाने के लिए अपने प्लेन में उड़े, लेकिन उड़ते ही उनका प्लेन जो था उसमें आग लग गई और ऐसा कहा जाता है कि प्लेन क्रैश हो गया और इस प्लेन में बुरे तरीके से जलने के बाद जब इनका ट्रीटमेंट किया गया तो वो बच नहीं पाए और वो मर गए, उनकी मौत हो गई। तो इस प्रकार से ये सुभाष चंद्र बोस जो थे उन्होंने शहादत प्राप्त की। The mystery of his death has remained unsolved till, लेकिन आज भी कोई भी व्यक्ति ये मानने को तैयार नहीं है कि उस हादसे के अंदर इनकी मृत्यु हो गई थी। कुछ लोगों का, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि सुभाष चंद्र बोस उस हादसे में बच गए थे और उसके बाद वो भेष बदल कर कई समय तक वहीं रहते रहे, दुनिया के अलग-अलग पार्ट्स में वो रहते रहे, लेकिन भेष बदल कर किसी को भी उनके बारे में जानकारी, ऐसी सही जानकारी नहीं है। लेकिन उनकी जो डेड बॉडी थी वो भी किसी को नहीं मिली। और जो ये बातें कही जा रही हैं ये सब सिर्फ इतिहासकार जो है वो कहते हैं, बाकी अभी तक इसके बारे में कोई भी डिटेल या पुख्ता जानकारी हमें नहीं मिल पाई है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, और हम एक वीडियो और इसके, इस चैप्टर के ऊपर बनाएंगे जो कि हम कल करने वाले हैं, और उस वीडियो के अंदर इस चैप्टर को हम पूरा कर देंगे। Have a nice day, thanks for watching.
कुछ।